rajasthan में चुनावी रण सच चुका है। करीब करीब सभी सीटों पर प्रत्याशियों के चेहरे सामने आ चुके हैं। भाजपा और कांग्रेस दोनों को ही इस बार अपने प्रत्याशी चुनने में थोड़ी देर ज़रूर लगी है और सियासी जानकार दोनों ही दलों के बीच इस बार कड़ी चुनावी टक्कर मान रहे हैं। मतलब ना तो बीजेपी इस बार क्लीन स्वीप की हैट्रिक लगा पाएगी और ना ही कांग्रेस राजस्थान में कोई बहुत बड़ा चमत्कार कर पाएगी। नमस्कार, मैं हूं विजय वर्मा और आज हम चर्चा करेंगे कैंडिडेट्स को लेकर बीजेपी और कांग्रेस में जो गहन मंथन चला है, चिंतन चला है पिछले दिनों और काफ़ी देर में, काफ़ी टाइम बाद जो टिकट डिक्लेयर किए हैं उसकी वजह जानते हैं। कुछ चौंकाने वाले फैसले ही दोनों ही दलों ने टिकट वितरण को लेकर लिए हैं। राजधानी जयपुर में, जयपुर शहर सीट की बात करें तो बीजेपी ने अपने दो बार के सांसद रामचरण बोहरा का टिकट काट कर मंजू शर्मा को चुनाव मैदान में उतारा है। महिला हैं, ब्राह्मण भी हैं और इस तरह बीजेपी ने जयपुर के ब्राह्मण वोट बैंक को साधने का प्रयास किया है। उधर कांग्रेस ने भी जयपुर शहर से ब्राह्मण प्रत्याशी के तौर पर सुनील शर्मा को टिकट दिया था, लेकिन आरएसएस समर्थक होने के आरोपों से उपजे विवाद के बाद उनकी जगह पूर्व मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास को रिप्लेस कर दिया गया है। दरअसल उन पर आरएसएस समर्थित एक यूट्यूब चैनल है जयपुर डायलॉग्स, उसका डायरेक्टर होने का आरोप लगाया गया था। केंद्रीय जो पूर्व मंत्री कांग्रेस के शशि थरूर भी ने भी इस मामले को उठाया था। बताया जा रहा है कि आलाकमान से सुनील शर्मा के नाम की पैरवी खुद गहलोत ने की थी और प्रताप सिंह खाचरियावास खुद उन्हें टिकट दिला कर लाए थे, साथ में रफीक खान भी थे। खैर, खाचरियावास अगर लोकसभा जाते हैं तो कांग्रेस को दिल्ली की सियासत में फायर ब्रांड नेता मिल जाएगा। वहीं राजस्थान की सबसे ज़्यादा हाई प्रोफाइल सीट मानी जाने वाली जयपुर ग्रामीण लोकसभा के प्रत्याशियों को लेकर भी अब तस्वीर साफ हो चुकी है। काफ़ी जद्दोजहद के बाद कांग्रेस ने सचिन पायलट खेमे के अनिल चोपड़ा को यहां से चुनाव मैदान में उतार दिया है। पायलट ने अनिल चोपड़ा को टिकट दिलाने को लेकर खूब जोर लगाया था। अनिल चोपड़ा जमीनी स्तर के नेता हैं, मजबूत नेता हैं। पायलट को डर था कहीं नाराज होकर वे सुभाष मील की तरह पार्टी न छोड़ दें, क्योंकि इस सीट से कई नाम और भी चल रहे थे। बीजेपी ने भी सारे कयासों से पर्दा हटाते हुए यहां से राव राजेंद्र सिंह पर भरोसा जताया है। पूर्व विधानसभा अध्यक्ष रह चुके हैं, जेंटलमैन व्यक्ति हैं और राजनीति में किसी तरह का आरोप प्रत्यारोप या कोई दाग इन पर नहीं लगा है। हालांकि बीजेपी के पास एक लंबी फहरिस्त थी कैंडिडेट्स की इस सीट पर। कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आए पूर्व केंद्रीय मंत्री लालचंद कटारिया, इसके अलावा कैबिनेट मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ और राजेंद्र राठौड़ तक के नाम यहां से चल रहे थे। उसके अलावा कुछ और नए युवा चेहरे भी थे।
अब चर्चा यह है कि ठीक चुनाव से पहले सचिन पायलट के बाद गोविंद सिंह डोटासरा की पूर्व सीएम अशोक गहलोत से भी कुछ मामलों में ठनी हुई है। हरीश चौधरी भी कुछ एंटी चल रहे हैं, हनुमान बेनीवाल के साथ गठबंधन को लेकर खफा हैं। दिव्या मदेरणा जो बेनीवाल की ध्रुव विरोधी पहले से ही मानी जाती हैं, लेकिन आखिरकार चली गहलोत की ही यहाँ पर भी। आरएलपी के हनुमान बेनीवाल अब इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी के तौर पर नागौर से चुनाव लड़ रहे हैं। उनके सामने बीजेपी की ज्योति मिर्धा चुनाव लड़ रही हैं, तो मुकाबला कांटे का होना लाजमी है। तो राजस्थान में सत्ता गंवाकर बैठे गहलोत ने एक बार फिर कहीं ना कहीं प्रूव कर दिया कि वे राजस्थान की सियासत के बड़े खिलाड़ी हैं। वैसे मेरा मानना है कि हनुमान बेनीवाल का कांग्रेस को तहे दिल से स्वागत करना चाहिए। उसकी वजह है कि बेनीवाल की विचारधारा और काम करने का ढंग कहीं ना कहीं कांग्रेस से काफ़ी मिलता जुलता है, मतलब एक जाजम पर बैठने लायक है। हनुमान बेनीवाल कांग्रेस पार्टी में जाट राजपूती राजनीति को मजबूत करेंगे, दिल्ली में बैठेंगे और यूपीए के लिए मजबूत हथियार साबित होंगे निश्चित तौर पर। हालांकि वे दिव्या मदेरणा और हरीश मीणा पर तीखी टिप्पणियां कर चुके हैं और इसी बात को लेकर ही जो विरोध के स्वर उठे थे। लेकिन सियासत में ये सब बातें गौण हो जाती हैं। अगर आपको टक्कर देनी है ना मोदी ब्रिगेड को, तो समझौते तो करने ही पड़ेंगे और ऐसे में आपको मिसाइल जैसे नेता चाहिए और वो बेनीवाल हैं। इसके अलावा बीजेपी छोड़ कांग्रेस में आए दिग्गज नेता प्रहलाद गुंजल को कोटा से लंबे इंतजार के बाद टिकट फाइनल कर दिया गया है कांग्रेस की तरफ से। धौलपुर करौली सीट से भी अशोक गहलोत के खासम खास नेता पूर्व मंत्री भजनलाल जाटव को चुनाव मैदान में उतारा है। हालांकि इससे इलाके के कई कांग्रेसी नेताओं में विरोध है कि आखिर भरतपुर से कैंडिडेट क्यों लाया गया। उधर भजनलाल जाटव के सामने बीजेपी ने इंदु देवी जाटव को चुनाव मैदान में उतार दिया है। दौसा सीट की बात करें तो दौसा सीट पर भी लंबे इंतजार के बाद विधायक मुरारीलाल मीणा को कांग्रेस ने टिकट दे दिया गया। उधर बागी होने के बाद वापस लौट चुके नरेश मीणा फिर से नाराज हो चुके हैं। सचिन पायलट खेमे के करीबी हैं उनके नरेश मीणा और टिकट नहीं मिलने पर नाराजगी जता दी है। इस पर जो मौजूदा प्रत्याशी है मुरारीलाल मीणा, उन्होंने बयान भी जारी कर दिया कि टिकट ऐसे नहीं मिल जाता है, संघर्ष करना पड़ता है। उन्हें भी 18 साल संघर्ष करना पड़ा था जब जाकर पार्टी ने टिकट दिया था। बीजेपी ने यहाँ से कन्हैया लाल मीणा को उतारा है, जो कि मुरारी लाल मीणा को सीधी टक्कर देते नजर आ रहे हैं। दौसा सीट पर गुर्जर और मीणा वोटर ज़्यादा हैं। कांग्रेस नेता सचिन पायलट का प्रभाव भी है। मुरारी लाल मीणा भी पायलट कैंप के नेता हैं।
ऐसे में बीजेपी ने कन्हैयालाल मीणा को चुनाव मैदान में उतारकर सोशल इंजीनियरिंग के साथ पायलट को भी सीधी चुनौती पेश की है। हालांकि बीजेपी के कुछ फैसले बगावत भी तैयार कर रहे हैं। दौसा में किरोड़ीलाल मीणा अपने भाई जगमोहन मीणा को टिकट दिलाना चाहते थे या फिर चाहते थे कि उनकी पत्नी और पूर्व मंत्री गोलमा देवी को यहां से टिकट दे दिया जाए, लेकिन उनकी इस बार तो नहीं चली। माना जा रहा है कि कांग्रेस किरोड़ी के पैंतरे ही देख रही थी और इसीलिए अपने टिकट को रोक कर बैठी हुई थी। कहीं ना कहीं बीजेपी की राल को चौड़े लाना चाहती थी कांग्रेस और डॉक्टर किरोड़ी बीजेपी के बड़े चेहरे हैं। उधर उधर ऐसी ही कुछ राल rajasthan कांग्रेस में साफ तौर से देखी जा रही है। अशोक गहलोत पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा को बिल्कुल भी तवज्जो नहीं दे रहे हैं, यानी डोटासरा और गहलोत के बीच दूरी बढ़ गई है। जालौर सिरोही से वैभव गहलोत, जो अशोक गहलोत के बेटे, चुनाव लड़ रहे हैं। उनके चुनावी कार्यक्रम में मंच पर लगे बैनर में ना तो डोटासरा थे और ना ही उनके सभा स्थल पर। खैर, राजनीति एक ऐसा खेल है जिसमें सियासी हितों को साधने के लिए अघोषित रूप से सब कुछ जायज है। देखते हैं इस बार के खेल का क्या रोमांचक परिणाम होता है। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।